दोस्तों, खेती बाड़ी करना कोई आसान काम नहीं। सिर का पसीना पैरों के एड़ी तलक पहुंच जाता है, तब कहीं जाकर पैसा जेब में आता है। दोस्तों, आप देख रहे हैं mentha ki kheti. mentha ki kheti की खुदाई हो रही है और खेत की अच्छे तरीके से जुताई करने के बाद, खेत में डोल डालने के बाद, सिंचाई करने के बाद पौधे की रोपाई हुई थी और एक निराई होने के बाद दूसरी निराई हो रही है और साथ-साथ में पीछे से गुड़ाई भी हो रही है, खुदाई भी हो रही है। आप देख रहे हैं ज़बरदस्त मेहनत हो रही है, तब कहीं जाकर ये mentha ki kheti सफल होगी। और अभी तो ये बिल्कुल स्टार्टिंग है, दूसरी निराई हुई है, लगभग एक से डेढ़ महीने की फसल हुई है और अभी कटना बाकी है और तैयार होना बाकी है। आप देख सकते हैं ये है mentha ki kheti. और मेंथा की बेहतर खेती करने के लिए कठिन से कठिन परिश्रम किया जाता है और आप वीडियो में ज़बरदस्त तरीके से मेहनत होती हुई देख रहे हैं और हम आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। भाई बंधु बड़ी मेहनत से और बारीकी से काम कर रहे हैं और ये कुदाल आप देख रहे हैं, कुदाल की खुदाई आप देख रहे हैं कितने बेहतर तरीके से कंटिन्यू पौधे भी बचाए जा रहे हैं और खुदाई भी की जा रही है। पौधे कट नहीं सकते, इनको इतना नॉलेज है क्योंकि ये तजुर्बेदार आदमी है और खेती करना भी तजुर्बेदार आदमी का ही काम है। किताबी नॉलेज के हिसाब से यदि खेती करोगे तो नहीं हो पाएगा। प्रैक्टिकल नॉलेज है आपको, तभी खेती करने में सफल हो सकते हैं। यदि आप देखना चाहें तो मैं आपको दिखाऊंगा ये mentha ki kheti और आप वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, आपको इस वीडियो में काफ़ी नॉलेज मिल सकती है। वीडियो देखकर आप mentha ki kheti कर सकते हैं। इधर देखिए निराई हो रही है, एक साथ निराई और पीछे पीछे खुदाई, ताकि mentha ki kheti से ज़बरदस्त प्रोडक्शन, ज़्यादा से ज़्यादा तेल निकाला जा सके। आप देख सकते हैं ये बारीकी तरीके से काम हो रहा है। इधर निराई हो रही है पौधे की और फिर पीछे पीछे खोदा जा रहा है ताकि मिट्टी एकदम भुरभुरी हो जाए और पौधे की जड़ का विकास अच्छे तरीके से हो, पौधा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करे। और बता दें, mentha ki kheti से तेल ज़्यादा तभी निकलता है जब मिट्टी एकदम भुरभुरी होगी, पौधा अच्छे से ग्रोथ कर लेगा, पौधे पे ज़्यादा से ज़्यादा पत्तियां होंगी और जब पत्तियां ज़्यादा होंगी तभी तेल ज़्यादा निकलेगा, क्योंकि इसकी पत्तियों से और पौधों से ही तेल निकलता है। तो आप यदि mentha ki kheti करना चाहते हैं तो खेत में खरपतवार ना पनपने दें, खेत में खरपतवार ना पनपने दें। यही मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूं। यदि खेती करना चाहते हैं तो अच्छे ढंग से, अच्छे तरीके से खेती करिए। खेती करने का एक बेहतर तरीका होता है। आप यदि लापरवाही करेंगे तो सफल नहीं हो पाएंगे, अंत में आपको निराशा ही हासिल होगी। यदि आप देख सकते हैं ये पौधा अभी छोटा है और तैयार होने में इसे अभी एक से दो महीने का समय लग सकता है, तब कहीं जाके ये तैयार होगा, फिर कहीं जाके इसका तेल निकाला जाएगा, फिर कहीं जाके पैसा जेब में आएगा। तब तक कठिन परिश्रम के साथ इसकी देखरेख की जाएगी। तो दोस्तों आप देखते रहिएगा। इसमें आपको दिखा दें, पौधे आप करीब से देख सकते हैं, पौधा छोटा है और पौधे की जो पत्तियां हैं वो सूड़ियों ने छन्नी छन्नी कर दी हैं। आप अच्छे तरीके से देख सकते हैं, पौधे की पत्तियों को छन्नी छन्नी कर दिया है, पत्तों में छेद हो चुके हैं और इसकी ग्रोथ रुक गई है। आप इस पौधे को देख सकते हैं, पौधे की पत्तियां एकदम छन्नी हो चुकी हैं। इसमें कीटनाशक का स्प्रे होगा। पौधा ग्रोथ करने के लिए, कली बढ़ाने के लिए स्प्रे होगा। उसके बाद इसमें उर्वरक डाले जाएंगे जो डालना है बढ़िया ग्रोथ के लिए। फिर कहीं जाके इसमें सिंचाई होगी, फिर कहीं जाके चार छः दिन के लिए हमें रेस्ट मिलेगा और उसके बाद कैसा रिजल्ट रहता है वो आपको लास्ट में दिखाएंगे, इसमें कितना ऑयल निकलता है। देख लीजिए, पौधे की पत्तियां एकदम छन्नी हो चुकी हैं। दोस्तों, निराई गुड़ाई के साथ कीटनाशक और पौधा तेज़ी से ग्रो करने का भी स्प्रे हो गया है। और अब इसको निराई गुड़ाई करने के बाद चार पाँच दिन धूप में सुखाया जाएगा ताकि खरपतवार सब सूख जाए। उसके बाद इसमें सिंचाई की जाएगी और सिंचाई करने के बाद देखते हैं पौधा कैसा रंग लाता है, कैसा रिजल्ट है खेत में, पौधा किस तरीके से ग्रो करता है। तो दोस्तों अब इस ब्लॉग को यहीं समाप्त करते हैं और आपसे आज्ञा चाहूँगा। नमस्कार, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।